अपने तमाम जितने भी हमारे मीडिया के लोग यहाँ मौजूद हैं, सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और दूसरी बात, मैं सबका तारुफ़ कराना चाहता हूँ बारी सलमानी जी से, जो यहाँ इलेक्शन के लिए सह प्रभारी के तौर पर पार्टी ने इन्हें यहाँ लगाया है, ये आज आए हैं आज यहाँ बारी सलमानी जी को। और आज हम लोगों ने यहाँ पार्टी वॉलंटियर्स के साथ, पार्टी के सभी अहदेदारान के साथ मीटिंग की है और सबको ये हिदायत की है कि सब लोग पूरे दमखम के साथ अपने अपने एरिया में जाएं और जो भी इलेक्शन होगा, चाहे वो म्यूनिसिपल का इलेक्शन हो, पंचायत का इलेक्शन हो, आम आदमी पार्टी पूरे दमखम के साथ Jammu और Kashmir के अंदर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेगी। जैसा आप सब लोग जानते हो कि पिछले कई सालों से Jammu and Kashmir में इलेक्शन नहीं कराए जा रहे हैं। Jammu and Kashmir के अंदर जो है एलजी के ज़रिए बीजेपी बैकडोर से हुकूमत कर रही है और जबकि यहाँ के हालात ऐसे हैं, लोग बाग चाहते हैं, डेमोक्रेसी को कुचल के रख दिया है। लोग बाग चाहते हैं कि यहाँ पे जो है असेंबली का इलेक्शन होना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा है। अभी म्यूनिसिपल इलेक्शन कह रहे कराएंगे और पंचायत का इलेक्शन कराएंगे, तो उसी की तैयारी को लेकर आज की हमने यहाँ मीटिंग करी और उसके बाद अभी पीसी हो रही है। ये आप लोग सब इसमें मौजूद हैं। आम आदमी पार्टी पूरे दमखम के साथ इलेक्शन लड़ेगी और आवाम की खिदमत के लिए इलेक्शन लड़ेगी। Jammu and Kashmir की आवाम की खिदमत के लिए इलेक्शन लड़ेगी। आज जो यहाँ पे स्मार्ट मीटर के नाम पे जो ये बीजेपी ने यहाँ पे एक ये समझिए कि माफिया खड़ा कर दिया है कि आदमी का बिल आ रहा है, पाँच पाँच हज़ार का बिल आ रहा है, लोगों अपने मीटर रीडिंग नहीं चेक कर सकते। और उसके बावजूद एक तरफ दिल्ली में आम आदमी पार्टी सरकार है, पंजाब में आम आदमी पार्टी सरकार है जो 200 यूनिट तक बिल्कुल फ्री बिजली मुहैया करा रही है, और एक तरफ बीजेपी गवर्नमेंट या बैकडोर से गवर्नमेंट करने के बाद Jammu Kashmir के लोगों को लूटने का काम कर रही है। आज Jammu Kashmir के अंदर 2700 मेगावाट बिजली का यहाँ प्रोडक्शन है, उसके बावजूद यहाँ स्मार्ट मीटर लगा के लोगों की जेब काटने का काम, Jammu Kashmir की आवाम का जेब काटने का काम जो ये कर रही है बीजेपी, इसके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ेंगे। आज बच्चों को अच्छी एजुकेशन और बिल्कुल फ्री एजुकेशन दिलाने के नाम पे आम आदमी पार्टी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेगी। एक एक आदमी को बेहतरीन हेल्थ फैसिलिटीज़ दिलाने के नाम पे इलेक्शन लड़ेगी, और चाहे वो कोई भी मुद्दा हो। आज Jammu and Kashmir के अंदर बेरोज़गारी की हालत मैं समझता हूँ हिंदुस्तान में किसी से छुपी हुई नहीं है। आज यहाँ कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, कोई भी वैकेंसी क्रिएट होती है, उसका बच्चे टेस्ट देते हैं और टेस्ट दे के जब आ जाते हैं तो दो चार दिन बाद क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे ये होता है कि फ़लाने लोग मिले हुए थे, इसमें घोटाला हो गया और वो एकदम ठंडे बस्ते में चला जाता है। चाहे वो ले लेबर का मसला हो, चाहे चाहे वो एनवाईसी का मसला हो, चाहे वो यहाँ अभी वुमेंस को लेके जो मिसिंग वुमेंस का मसला हो, आम आदमी पार्टी Jammu Kashmir की आवाम को पुरजोर तरीके से उठाएगी। और आम आदमी पार्टी ये भी अपील करती है कि यहाँ डेमोक्रेसी के नाम पे खिलवाड़ ना किया जाए, यहाँ असेंबली का भी इलेक्शन कराया जाए और जो भी इलेक्शन होगा आम आदमी पार्टी पूरे दमखम के साथ म्यूनिसिपल इलेक्शन भी लड़ेगी और यहाँ पे Jammu Kashmir, यहाँ श्रीनगर के अंदर अपना मेयर भी बनाएगी और पंचायत में भी आम आदमी पार्टी जीत के आएगी। आज जनता, आम जनता जो है दूसरी पार्टियों को आजमा चुकी है। यहाँ पे बीजेपी को देख रही है कि बीजेपी किस तरीके से हुकूमत कर रही है, एनसीपी को भी देख चुकी है, पीडीपी को भी देख चुकी है, सारी पार्टियों को आजमा चुकी है। आज kashmir की आवाम आम आदमी पार्टी को पसंद कर रही है और आने वाले इलेक्शन में आम आदमी पार्टी पूरे दमखम के साथ kashmir के अंदर इलेक्शन लड़ने जा रही है।